हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv coaching classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई भी बेहतर चल रही होगी। इलेवेंथ क्लास के केमिस्ट्री में चैप्टर फोर के सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर देखने वाले हैं। इसके पहले हमने जो भी वीडियोज प्रोवाइड किया है वो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और भी हमने प्रोवाइड कर दिया है। बच्चों यहाँ पर जितने महत्वपूर्ण प्रश्न हैं तो प्लीज आप तैयार कर लेना, और इलेवेंथ क्लास में है, पहली बार इस चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलिए पहला आपका क्वेश्चन है, सिग्मा बंध और पाई बंध में अंतर, अनुनाद किसे कहते हैं, अनुनाद को समझाइए। अब आपके चैप्टर में, जैसे चैप्टर फोर की बात करूं तो लगभग बच्चों मैं यदि क्वेश्चन ढूंढूं तो कम से कम पचास क्वेश्चन आपको मिलेंगे, उसमें से सेलेक्टेड आपको क्वेश्चन दे रहा हूं कि इन प्रश्नों को आपको तैयार ही कर लेना है। ये नहीं कहता हूं कि इसके अलावा कुछ मत पढ़ना, अधिकतम जितना पढ़ना है तो पढ़ें, लेकिन इन प्रश्नों को आपको तैयार करना ही करना है। अनुनाद किसे कहते हैं समझाइए। आयनिक यौगिक और सहसंयोजी यौगिक में अंतर। आप ऑक्सीजन और नाइट्रोजन का आणविक कक्षक सिद्धांत के आधार पर आरेख खींचने के लिए मैं ऑक्सीजन का भी आरेख खींचना समझाया था, फ्लोरीन का भी, नाइट्रोजन का भी। तो आप लोग यदि बच्चों किसी एक का सीख लेते हैं तो थोड़ा थोड़ा इलेक्ट्रॉन इधर उधर तो है, ठीक है, तो आप सबका जान जाएं, क्योंकि नाइट्रोजन आपका परमाणु क्रमांक सात, ऑक्सीजन आठ, फ्लोरीन नौ, तो इलेक्ट्रॉन बढ़ते जाता है। एन टू हो जाएगा तो दो इलेक्ट्रॉन से ज्यादा, फिर दो इलेक्ट्रॉन, बस दो दो इलेक्ट्रॉन की अधिकता होती जाती है। तो आप लोग आसानी से सीख सकते हैं, ठीक है। तो ऑक्सीजन, फ्लोरीन और नाइट्रोजन, इसका जो है आणविक कक्षक सिद्धांत के आधार पर आरेख खींचना ही खींचना है, ध्यान रखिएगा। संकरण में एसपी संकरण, sp2 संकरण और sp3 संकरण पढ़ना है, ठीक है। संकरण, संकरण में sp संकरण, sp2 और sp3, तीन संकरण आपको पढ़ना है। बाकी हर एक संकरण, चाहे sp3d, dsp2, ठीक है, sp3d2 या sp3d3, इस सभी संकरण मैंने कराया है, तो आप लोग सभी पढ़े, लेकिन ये तीन संकरण अधिकांशतः sp, sp2 और sp3 से ही पूछा जाता है। या आपसे दे दिया जाएगा कि BeCl2 कोई एक उदाहरण दे देगा और पूछेगा इसमें किस प्रकार का संकरण है समझाइए, तो आप लोगों को इनका एग्जाम्पल भी पढ़ना है। ऐसा नहीं बिना एग्जाम्पल के आप sp और sp2 संकरण की परिभाषा पढ़ लिए, बस ऐसा नहीं है। उसमें मैंने बताया है बच्चों जब पढ़ाया था कि sp संकरण कैसे होता है, है ना, इसका उदाहरण लेकर के उसकी संरचना, उसका बंध कोण, आकृति, सब कुछ कंप्लीट कराया। तो ये भी चीज क्लियर रहना चाहिए। पूछ देता है ना कि sp संकरण में बंध कोण कितना होता है, तो फिर आपका 180 डिग्री होता है, ठीक। तो ये चीज बनना चाहिए। आगे देखिए VSEPR संयोजकता कोश इलेक्ट्रॉन युग्म प्रतिकर्षण सिद्धांत, VSEPR सिद्धांत आपको तैयार करना है। अष्टक नियम तथा सीमाएं और संयोजकता बंध सिद्धांत, बैलेंस बॉन्ड थ्योरी, ठीक है, बैलेंस बॉन्ड थ्योरी। अगला प्रश्न बच्चों यहाँ पर देखिए, बर्फ जल से हल्की होती है क्यों समझाइए। बर्फ जल से हल्की होती है क्यों समझाइए। और संकरण किसे कहते हैं, संकरण के नियम, ये तो कभी कभार पूछा जाता है। मुख्य रूप से संकरण में आपका S P, S P two, S P three संकरण ही पूछा जाता है। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार से आप लोग पढ़ लिया करो जो भी प्रोवाइड करता हूं क्वेश्चन, और आप लोगों का डिमांड क्या है ये आप लोग बताइए, उसके आधार पर आपको वीडियोज लेक्चर मिलेंगे। ठीक है बच्चों, यदि आप चाहेंगे कि हिंदी के भी क्वेश्चन प्रोवाइड करें सर तो हिंदी का भी कर दूंगा, या हिंदी ग्रामर के लिए बात करेंगे उस पर भी वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा। आप अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग जरूर बताएं कि सर हमें इस टॉपिक पर वीडियो चाहिए, आपको मैं प्रोवाइड कर दूंगा। ओके, आप लोग निश्चिंत रहें, फिलहाल आप तैयारी करते रहें। जो भी क्वेश्चन देता हूं मैक्सिमम क्वेश्चन तैयार करें, मैं ये नहीं कहता मिनिमम, ये मिनिमम मैं प्रोवाइड कर रहा हूं क्योंकि बहुत सारे बच्चों का डिमांड सर, सर इसको आप करा दीजिए क्योंकि हमारा एग्जाम नज़दीक है और आप लोगों को भी तैयारी करना भी जरूरी है बच्चों, क्योंकि कम समय में आप लोग यदि ज़्यादा भी पढ़ोगे तो हो नहीं पाएगा। जितना क्वेश्चन देता हूँ उतना तो तैयार कर ही ले। ओके, जय हिंद, वंदे मातरम।